वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले हम उन बच्चों के लिए 10 सेकंड का मौन रखेंगे जिन्होंने आज अपना टाइम वेस्ट चार से साढ़े पाँच के बीच में किया। चलो भाई, उन बच्चों की बात हो गई, अब तुम्हारी बात करते हैं भाई। हाँ, जैसा कि मैंने वीडियो में पहले बता दिया था कि भाई जो टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता वो मेरी वीडियो के इंतजार करना। सबसे पहले मैं तुम्हें शुरू में ही बता दूं भाई, अगर टाइम वेस्ट करना भी एक बहुत एक इंपॉर्टेंट कला है, बहुत कम लोगों के अंदर ही आई है, ठीक है, और उनमें से कुछ एक्सेप्शंस लोग हैं, ठीक है। तो ये एक ऐसी कला है कि आ, इसको सीखना बड़ा मुश्किल है। तो यहाँ पे हमारे hrd minister ये सीख चुके हैं और हमारा उन्होंने आज भी चार से साढ़े पाँच के बीच में टाइम बर्बाद किया। ये पूरा कन्वर्जेशन एक घंटे का नहीं, एक घंटा बीस से एक घंटा तीस मिनट तक चला, क्योंकि हमारा पूरा टाइम वेस्ट अच्छे से हो गया। और पिछली बार की तरह इस बार भी भैया angry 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 sign हमें पूरी जगह कमेंट्स में देखने को मिले। मतलब वो बेवकूफ़ बच्चे होंगे जो छह हज़ार से ज़्यादा बच्चे जुड़े फेसबुक पे और पता नहीं ट्विटर पे कितने जुड़े। तो भाई आज हम उसी एक इंटरव्यू और उसी एक टाइम वेस्ट के बारे में बात करने वाले हैं। पिछली बार की तरह ये जो ये कन्वर्जेशन है, ये जो लाइव वीडियो है, वहीं से स्टार्ट हुआ जहां पहले से हुआ था, इंडिया के बारे में जानकारियां। तो भाई जो उन्होंने आज बताया, अब तो ये गाइज पहले नाइन टेन तक ये सीमित थे, आज ये सेवेंथ क्लास तक भी पहुंच गए। जी हाँ, सेवेंथ क्लास तक पहुंच गई है। सेवेंथ क्लास की सब्जेक्ट हिंदी की एक एक इंपॉर्टेंट चैप्टर कबीरदास के दोहे तक पहुंच गई है। मन को छू गया भाई, ये सातवीं के बच्चे अगर इसको देख लेते तो वो कुछ ज्ञान ही प्राप्त कर लेते, ठीक है। तो मैं उस मैं उन टीचरों के बारे में उनको उनको एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ, सभी सेवन्थ क्लास के टीचर हिंदी के, कि आपको तो भाई जॉब छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि आपका काम इलेवन ट्वेल्थ में जाके जो बच्चों को कर रहे हैं वो हमारे Dr. Ramesh Pokhriyal HRD minister कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई आप लोग तो जॉब छोड़ ही दो। दूसरी बात, इस इंटरव्यू में स्टार्टिंग के आपके चालीस मिनट इसी उन्होंने टाइम वेस्ट किया, उसमें हुए इंडिया के बारे में बताया, अपनी एक पॉलिटिकल एजेंडा लेके आए बीच में, वो सब टाइम वेस्ट करा। हम सब सोच रहे थे कुछ बच्चे तो बैठे हुए थे, अब आएगा, अब आएगा, अब आएगा, अब आएगा। थोड़ी देर बाद उनकी हालत ऐसी थी, ठीक है। अब बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, ठीक है। छः से सात मिनट में तुम्हें पूरे पॉइंट समझा देता हूं मैं। सबसे पहले उन्होंने बात करी इंडिया के बारे में, दूसरी उन्होंने बात करी कि भाई हमारा जो एक न्यू एजुकेशन पॉलिसी चली है, हमारी नई शिक्षा नीति, शिक्षा शिक्षा नीति हमारी जो नई स्टार्ट हुई है, उसके बारे में उन्होंने बताया और बोला भाई कि ये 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 वही वही समझ गए अपने आप ना कि हमारा ऐसा वैसा ऐसा वैसा इंडिया ऐसा है, हमारी सरकार उसने ये किया वो किया। अराउंड फोर्टी एट मिनट्स तुम्हारे यहाँ तक बर्बाद हुए। अब उन टीचरों का, मैं उन टीचरों को पकड़ना चाहता हूँ। सबसे पहले उन टीचरों भाई मेरे सामने आ जाओ बस किसी तरह, जिन्होंने क्या भैया सब सवाल पूछे भैया। अब एक सवाल की भी एक वो होती है कि एक अच्छा सवाल, एक बुरा सवाल, एक बहुत अच्छा सवाल, इनका एवरेज से भी कम। भाई क्या बकवास सवाल पूछ रहे हो, दो महीने में एक बार तो ये लाइव आते हैं, ऊपर से तुम क्या बकवास सवाल पूछ रहे हो कि भैया यहाँ पे नया शिक्षा शिक्षा नीति से क्या असर पड़ेगा। अबे तुम्हारा दिमाग खराब है क्या, तुम देख नहीं रहे हो क्या कि यहाँ पे बच्चे पागल बने पड़े हैं कि बोर्ड कब होगा, नीट कब होगा। तीन मेजर सवाल किसी ने भी नहीं पूछे, पता नहीं कौन से टीचरों को सवाल लेके आ गए हैं, कौन अरविंद, कौन यानी कौन कौन, समझ नहीं आ रहा। उसमें से एक टीचर ने एक पते की बात पूछी कि भाई बोर्ड कब होंगे, जो तुम जिसके सुनने के लिए तुम यहाँ पे आए हो। उन्होंने सीधा सीधा बोल दिया, भाई ध्यान से सुन लो कि बोर्ड हम जनवरी फरवरी में तो बिल्कुल ही नहीं कराएंगे, इन्होंने लेटेस्ट डिसीजन लिया है। तो ये तो भाई सबको पता था, मैंने पहली वीडियो में बता चुका हूँ, जनवरी फरवरी में तो बोर्ड होकर ही नहीं रहेगा। तो अब उन्होंने कहा कि प्रैक्टिकल्स का क्या, एक टीचर ने और पूछा, मुश्किल से दस टीचर में दो टीचर में अकल थी जिन्होंने ये कुछ सवाल करे। मैं उन टीचरों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया करना चाहता हूँ। उन्होंने बताया, उन्होंने पूछा कि भाई प्रैक्टिकल्स कब होंगे, भाई प्रैक्टिकल के लिए टाइम चाहिए, बोर्ड कब होगा। तो उन्होंने उन्होंने बोला कि भाई जो जनवरी फरवरी है उसके लिए तो आपको टाइम मिल ही रहा है प्रैक्टिकल्स के लिए, तो मतलब जरूरी नहीं है जनवरी फरवरी में प्रैक्टिकल्स हो, वो आगे भी शिफ्ट हो सकते हैं, पर जो हमारा बोर्ड एग्जाम्स वो मार्च या अप्रैल के अनाउंस हो जाएगा। ये शिफ्ट करने वालों में से नहीं है, मैं जान गया हूं उनको आज का टाइम वेस्ट देखते हुए। अब दूसरी बात, उन्होंने jee mains के बारे में बात करी, वही जो पुरानी बात, चार बार होगा आ, अपना फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में, मई में चार बार हो जाएगा jee mains, कह रहे चारों बार दे सकते हैं। और नीट के बारे में इनके मुंह से ना भी नहीं निकला, नीट का ना भी नहीं निकला इनके मुंह से नीट का कि भाई नीट कब होगा और नीट कितनी बार होगा, मतलब इन्हें कोई खफा है नीट से। हाँ एक बार निकला था, वही सेम लाइन पिछली की, ये सबसे कोरोना वायरस का सबसे बड़ा एग्जाम जो हमने कराया है, हमने, हमारी वजह से तो हुआ ये एग्जाम, हम ना होते तो एग्जाम होता कैसे। और दूसरी बात टीचर्स के बारे में उन्होंने एक ऐसी बात बोली कि आज से Instagram पे टीचर अपने बायो की जगह लिख देंगे हम तो आईएएस से भी आगे हैं, टीचर हैं हम हम आईएएस से भी आगे हैं। उन्होंने बोला कि भाई आजकल के जो टीचर्स हैं उन्होंने जो ये प्रैक्टिकल जो ऑनलाइन क्लासेस कराई हैं भाई हमारे देश से किसी से अच्छे नहीं कराई। मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि हमारे इंडिया में, इंडिया ही ऐसा देश है जो इतने अच्छे से ऑनलाइन क्लासेस करा रहा है, इनको शायद पता नहीं कि बाहर सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस ही होती हैं, ज़्यादा ऑफलाइन नहीं होती। कोई बात नहीं, चलो इंडिया को ये इतना वो कर रहे हैं, कोई बात नहीं, मुझे नहीं पता, पर ये कह रहे हैं कि भाई टीचर्स इतने अच्छे हैं कि आज के ज़माने में आईएएस बनना कम मुश्किल है। इन्होंने बोला कि आज के ज़माने में आईएएस बनना कम मुश्किल है और टीचर बनना ज़्यादा मुश्किल है। चलो कोई बात नहीं, मैं इनसे इस बारे में बिल्कुल बहस नहीं करना चाहता, शायद इन्हें नहीं पता होगा कि आईएएस में कैसे कैसे बना जाता है, कोई बात नहीं। ये बिल्कुल वैसी बात है कि सेकंड क्लास के बच्चों से आप एक इंटीग्रेशन का सवाल करा रहे हो, वो नहीं बता पा रहा, तो उससे कैसे पूछ सकते हैं, छोड़ो, ठीक है, छोड़ो इस बात को। तो भाई इसके बाद मुझे लगता है कि आज से टीचर जितने भी हैं वो अपने बायो में ये लिखना शुरू कर देंगे कि हम तो आईएएस से भी बेहतर हैं, मतलब जो डीएम है वो सब पागल बैठे हैं, उन सबको आज ये सब जॉब छोड़ के टीचर बन जाना चाहिए। तो सर उस हिसाब से तो आप भी आईएएस होने चाहिए थे, क्योंकि वो तो ज़्यादा आसान है मिनिस्टर बनने से। ठीक है, तो सबसे पहले इन्होंने ये बात करी, उसके बाद इन्होंने लास्ट में ये बताया कि भाई हमने सिक्स क्लास से ही नई शिक्षा नीति शुरू कर दी है, हमने सिक्स क्लास के अंदर से नई शिक्षा नीति को हमने लागू कर दिया है और हम देश की सेवा में हर समय आगे बढ़ते रहते हैं और और बस और कुछ नहीं। और एक और बात, आखिरी में कुछ ऐसा हुआ जो कि एक अनबिलीवेबल था। देखो मैं तुम्हें बा, बाकी की बात नहीं बता रहा क्योंकि बस यही पते की बात थी और कुछ पते की बात नहीं है इसमें यार, और कुछ भी नहीं हुआ, सच बता रहा हूँ मैं, ठीक है। आखिरी में एक ऐसा हुआ कि भाई सब लोग, तो मैं बताता हूँ क्या हुआ आखिरी में। hrd minister का रिएक्शन बताता हूँ मैं तुम्हें। हम आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आखिरी में बताते हुए जा रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम आपको बता रहे हैं बच्चे। इंपॉर्टेंट बात यार, हम तो एक घंटे से इसी का इंतजार करते हैं। इंपॉर्टेंट बात बताओ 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 प्लीज़ सर, प्लीज़ बता दो यार। हमारे देश को, हाँ हाँ हमारे देश को, हमारे देश को, बोलो बोलो, बोर्ड एग्जाम नीट जेई, हमारे देश को, देश के प्रधानमंत्री को अभी यूनाइटेड नेशन ऑफ अमेरिका मतलब United States of America USA ने एक अवार्ड से सम्मानित किया है। ये थी खबर,
म्यूजिक।
ये इंपॉर्टेंट बात थी। अगर ये इंपॉर्टेंट बात थी तो अभी जितना आप कर रहे थे वो क्या था फिर? हाँ, यही इंपॉर्टेंट बात थी। और बस आज का लाइव में आपने जुड़ने के लिए बहुत बहुत thank you, bye bye. So कुछ इस तरीके का रिएक्शन था बच्चों का, तो तुम समझ गए होगे भाई, इसलिए मैंने तुम्हें शुरू में ही मौन रखवा दिया उनके लिए दस सेकंड का। तो भाई इस यही था इससे इस वीडियो में। तो भाई तुम इसे कुछ भी समझ लो, इसे एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो समझ लो, इसे एक रोस्टिंग टाइप वीडियो समझ लो, तुम कुछ भी समझ लो, जो है सत्य है तुम्हारे सामने ला के रख दिया। और कोई भी बात नहीं हुई, मैंने सारी बातें बता दी, क्योंकि कोई बातें बताने वाली थी नहीं, बस दो तीन बातें थी वो मैंने तुम्हें बता दी। तो इसी के साथ इस वीडियो खत्म करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, मेहनत पसंद आई तो लाइक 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 करके जाना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। जब तक के लिए thank you, bye bye, have a nice day.